केवल एक चम्मच दूध में मिलाकर इसे लें। हड्डियों का दर्द हो या हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती हो या फिर आपको बहुत ही ज़्यादा हड्डियों में सूजन है, दर्द रहता है, ऐंठन रहती है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है, तो सारी तकलीफें दूर हो जाएंगी दोस्तों इस घरेलू नुस्खे से। बहुत ही आसान, बहुत ही अच्छा तरीका आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों। यदि आप दूध में डालकर इस पाउडर को कुछ दिन तक लगातार लेंगे तो आप खुद अपने आप में एनर्जेटिक फील करेंगे। कई बार आपने देखा होगा कि हमारी हड्डियों से कटकट की आवाज़ आती है उठते बैठते टाइम, तो इसका कारण होता है कुछ तो दोस्तों की वात का प्रभाव बढ़ गया है, वायु अधिक है, तो इन सभी चीज़ों से आपको छुटकारा मिलेगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया है अलसी, जिसे कि हम फ्लैक्स सीड भी कहते हैं। अलसी जो होती है दोस्तों वह हमारे वजन को बहुत ही तेज़ी से कंट्रोल करती है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है अलसी में दोस्तों, और जो लोग वजन कम करना चाहते हैं उन्हें दो चम्मच अलसी का सेवन जरूर करना चाहिए। आप चाहें तो अलसी को ड्राई रोस्ट कर लें, खूब अच्छी तरह से चबा चबा कर खाएं और फिर हल्का सा गर्म पानी पी लें। बहुत से लोग इसे ठीक तरह से नहीं चबाते हैं, कम चबा के ऐसे ही निकल लेते हैं, तो इसका पूरा फायदा शरीर को नहीं मिल पाता है। जिन लोगों को चबाने में तकलीफ है वह अलसी को ड्राई रोस्ट करके इसका पाउडर बनाकर स्टोर करके रख लें। रोज दो छोटे चम्मच अलसी का पाउडर लें, गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं या दूध के साथ भी ले सकते हैं आप। अगली चीज़ दोस्तों जो इस नुस्खे में हम लेने वाले हैं वह है मखाना। मखाना जिसे कि बहुत सी जगह पर फूल मखाना बोलते हैं, इंग्लिश में इसे फॉक्स नट बोलते हैं, लोटस सीड भी कहा जाता है। गुणों का भंडार है, वजन को कम करता है, भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम होता है, जिंक और कॉपर होता है। जिन लोगों को अनिद्रा की परेशानी है उनके लिए मखाना बहुत ही फायदेमंद है। मखाना खाने से नींद अच्छी आती है। मखाने में भरपूर मात्रा में फाइबर होता है। एक कटोरी मखाने का अगर आप सेवन करते हैं तो तेजी से वजन कम होगा, क्योंकि इतना फाइबर होता है कि इसे खाने के बाद हमें लंबे समय तक हमारा पेट भरा रहता है। पेट भरा रहता है तो हम ओवर ईटिंग से बच जाते हैं। तीसरी और आखिरी चीज़ जो आज मैं इस नुस्खे में ले रही हूँ दोस्तों वह है अखरोट। यदि आप इस तरह से खड़ा वाला अखरोट लाते हैं ना दोस्तों, जिसका छिलका भी मैं उतार रही हूँ, ये अखरोट लंबे समय तक सड़ता नहीं है, ख़राब नहीं होता, तेल नहीं उतरता है। अगर आप अखरोट की गिरी खरीद कर लाते हैं, सिर्फ टूटा हुआ अखरोट लेकर आते हैं, तो कई बार उसमें से ऑयल निकलने लग जाता है, थोड़ी बैड स्मेल सी आने लगती है यदि वह बहुत पुराना होता है तो। या फिर आप फ्रीज में रखें और या फिर आप खड़ा अखरोट खरीद के लेकर आएँ, तो इस खड़े अखरोट को आप लंबे समय तक भी रखेंगे तो भी यह खराब नहीं होगा। मतलब आ, कई बार बोलते हैं ना जैसे तेल में से स्मेल आ रही है, वैसी वो स्मेल नहीं आएगी। और अखरोट जो होता है दिखने में हमारे इंसान के दिमाग के जैसा होता है। हमारे दिल, दिमाग और शरीर की मजबूती के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। याददाश्त को बढ़ाता है, आँखों की रोशनी को तेज़ करता है, साथ ही अखरोट खाने से त्वचा में चमक आती है, बालों का झड़ना कम होता है। तो हमने यहाँ पर लिया है अलसी, मखाना और अखरोट इस नुस्खे को बनाने के लिए। वीडियो अच्छा लग रहा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट ज़रूर करें दोस्तों की इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। अच्छी लगी हो दोस्तों तो फिर आप इसे लाइक ज़रूर करें। तो बस अब आपको क्या करना है दोस्तों, सभी चीज़ों को ड्राई रोस्ट करना है। गैस के ऊपर कढ़ाई रख दी है। गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो रखें। सबसे पहले हम मखाने को भून लेंगे दोस्तों। मखाने को सेकने में ज़्यादा टाइम लगता है, फिर तुरंत ही हम इसमें अलसी डाल देंगे। जो फ्लैक्स सीड होता है इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। अलसी को ज़्यादा सेकने से दोस्तों इसमें जो फैटी एसिड होते हैं उनके ख़राब होने का, नष्ट होने का डर रहता है। साथ ही साथ दो से तीन अखरोट की गिरी डाल दें और तीनों चीज़ों को आपको ड्राई रोस्ट करना है। तीन से चार मिनट में ये अच्छा भुन जाएगा। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है ताकि हमें पीसने में आसानी हो, इसलिए भी हम सेक रहे हैं और कच्चापन ना रहे अलसी में। और इसके बाद क्या करना है आपको, इन चीज़ों को ठंडा कर लें, ग्राइंडिंग जार में डालकर फाइन पाउडर बना लें। इस पाउडर को आप स्टोर कर सकते हैं दोस्तों और रोज़ आप इसे दूध में डाल कर लें। आप यकीन मानिए दोस्तों, आप देखेंगे कि आपको जो हड्डियों में दर्द रहता है, उठते बैठते समय जो हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है, उससे आपको बिल्कुल ही राहत मिलेगी। आप खुद अपने आप में ऐसा लगेगा आपको, अरे वाह, हमारा जोड़ों का दर्द बहुत ही कम हो गया है और धीरे से जोड़ों का दर्द ख़त्म भी हो जाएगा। तो कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं दोस्तों। मखाना, अखरोट और अलसी तीनों ही गुणों का भंडार है। ओवरऑल हमारी बॉडी के लिए तीनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। बस अब इसे हम पीस लेंगे और किसी भी कांच के जार में आप इसे स्टोर कर लें। और ये जो पाउडर है दोस्तों, इस पाउडर को आप खुद भी लें, अपने बच्चों को दें, अपने घर के वृद्ध व्यक्ति को भी दे सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जोड़ों का दर्द दोस्तों एक उम्र के बाद होता है, पचास साठ के बाद होता है। आजकल जवान व्यक्तियों में भी जोड़ों का दर्द देखा जा रहा है। घुटनों का दर्द हो, एड़ी का दर्द हो या फिर गर्दन का दर्द हो, कम उम्र के लोगों में भी ये दर्द देखा जा रहा है। तो आप उन्हें भी इस पाउडर को ज़रूर दें। बाज़ार में तो तरह तरह की कैल्शियम की दवाई मिलती है दोस्तों, परंतु इतना साइड इफ़ेक्ट होता है तो क्यों ना घर पर ही हम इस घरेलू नुस्खे का प्रयोग करें जो कि हमें जोड़ों के दर्द से राहत देगा। तो ये देखिए कुछ इस तरह का ये पाउडर बनकर तैयार होता है। मखाना, अलसी और अखरोट तीनों का हमने पाउडर बना लिया है जो कि हमें हड्डियों के दर्द से आराम पहुंचाएगा।
तो चलिए अब बताती हूँ इसे लेना कैसे है दोस्तों। और इसे अभी मैं कांच के जार में स्टोर कर लूँगी, इसलिए मैंने ज़्यादा ही बनाकर रखा है। आप चाहें तो ब्रेकफास्ट के समय भी इसे दूध में डालकर ले सकते हैं, या आप चाहें तो रात को सोते समय भी ले सकते हैं। बहुत से लोग रात को दूध पीना पसंद करते हैं, तो दूध लें दोस्तों। जब भी वजन कम करना चाहते हैं तो हमेशा मलाई निकाल कर लें। मैंने दूध की मलाई को बिल्कुल हटा दिया है। गाय का दूध मिले तब तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप बफेलो मिल्क भी ले सकते हैं। लो फैट मिल्क लेना है, मलाई निकला दूध लेना है, वजन कम करना है तो। यदि बच्चों को दे रहे हैं तो बच्चों को तो आप फुल फैट मिल्क दे सकते हैं। और दूध को मीठा करने के लिए हम यहाँ पर लेंगे गुड़। गुड़ जिसमें कि भरपूर मात्रा में आयरन होता है, हमारे शरीर को मजबूती देता है, हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और गुड़ हमारे स्ट्रेस को भी कम करता है। तो शक्कर की जगह आपको दूध को मीठा करने के लिए डालना है गुड़ या फिर मिश्री। मिश्री यहाँ पर मैंने धागे वाली ली है दोस्तों, जो कटी हुई मिश्री आती है ना, छोटे छोटे से टुकड़ों वाली प्रोसेस्ड मिश्री, वो बिल्कुल भी ना ले दोस्तों। उसमें प्रोसेस्ड करने से उसके जो पोषक तत्व हैं वह ख़त्म हो जाते हैं। धागे वाली मिश्री बहुत ही शुद्ध होती है, प्योर होती है, किसी भी ग्रोसरी शॉप में आपको मिल जाएगी। एक बड़ा ग्लास भर के दूध लिया है, दूध अच्छा गर्म करने रख दिया है। उबलते हुए दूध में ही आपको इस पाउडर को डालकर कम से कम दो से तीन उबाला ले लेना है। ठंडे दूध में कभी भी ना डालें दोस्तों, कई बार ठंडे दूध में डालने से गुड़ डालते हैं, पाउडर डालते हैं तो दूध फटने का डर रहता है, तो हल्का गर्म हो जाए फिर ही डालें आप। चार से पाँच मिनट तक आप दूध को अच्छा पका लें। कुछ मखाने मैंने ऊपर से इसलिए डाले हैं दोस्तों कि बच्चों को बड़ा मज़ा आता है इसे पीने में, और हम बड़ों को दो चम्मच डालना है इस पाउडर को दोस्तों, और बच्चों के लिए डाल रहे हैं तो एक चम्मच पाउडर डाल लें। आप गुड़ की जगह यहाँ पर मिश्री भी डाल सकते हैं, परंतु ठंड में गुड़ बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर गुड़ का प्रयोग किया है। आप गुड़ नहीं खाते हैं तो मिश्री भी डाल सकते हैं। जो डायबिटिक पेशेंट है दोस्तों, उन्हें ना मिश्री डालना है और ना ही गुड़ डालना है, प्लेन दूध ही लेना है इस पाउडर को डालकर। गर्मा गर्म दूध बनकर बिल्कुल तैयार है दोस्तों। खुद भी पिएं, बच्चों को दें और अपने घर के वृद्ध व्यक्ति को भी दें। जोड़ों के दर्द, हड्डियों के दर्द से आपको राहत मिलेगी, आप अपने आप में फुर्ती और ताजगी महसूस करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, Shikha Kitchen चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट जरूर करें इन्फॉर्मेशन कैसी लगी। Thank you so much for watching.